Hi students, welcome to Disha Hindi classes. आज हम इस वीडियो में महादेवी वर्मा की कवि परिचय जानेंगे। गहन आस्तिक स्वभाव वाली माता तथा कर्मनिष्ठ और दार्शनिक पिता की पुत्री आरूप आरूप की आराधिका महाश्वेता महादेवी का जन्म उत्तर प्रदेश के जिला फर्रुखाबाद के एक संभ्रांत परिवार में 1907 ई को हुआ था। उनके पिता गोविंद प्रसाद वर्मा कर्मनिष्ठ और दार्शनिक थे तथा माता हेमरानी देवी अत्यंत धर्मपरायण थी। महादेवी में बचपन से ही विस्मय की भावना थी, जो बाद में उन्हें रहस्यवादी बनाने में सहायक हुई है। कल्पना का प्राचुर्य भी उन्हें आरंभ से ही मिलता है। उनका तारों में मृत प्राणियों की कल्पना करना इसका उदाहरण है। इनके काव्य में अनेक निर्मायक तत्व हमें बचपन से ही उनमें मिलते हैं। अब तक महादेवी के पांच काव्य ग्रंथ प्रकाशित हुए हैं। पहला है निहार, दूसरा है रश्मि, नीरजा, सांध्यगीत, दीपशिखा। इनके काव्य का आविर्भाव मूलतः वेदना माना जाता है। अपने काव्य में वेदना का कारण बौद्ध दर्शन के प्रभाव को भी माना जाता है। इनके काव्य का विकास एक ही पथ पर हुआ है, उसमें यद्यपि मोड़ आए हैं पर दिशा परिवर्तन नहीं हुआ है। अतः विरह वेदना तथा विरहाभिव्यक्ति उनके काव्य का आधार है। काव्य के अलावा भी इनकी कई प्रकार की रचनाएं हैं। रेखाचित्र, अतीत के चलचित्र, स्मृति की रेखाएं, मेरा परिवार, पथ के साथी। इनके निबंध श्रृंखला की कड़ियाँ, छंदा और साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध हैं। इनके संपादन है चांद, साहित्यकार, बंग दर्शन, हिमालय। चयनित कविताओं के संग्रह में आधुनिक कवि संधिनी, यामा, पीड़ा, वेदना तथा विरहाभिव्यक्ति उनके काव्य का आधार है। पीड़ा महादेवी को उनके प्रियतम की देन है। उनके अनुसार दुख से जीवन में पूर्णता आती है तथा आत्मा उज्जवल बनकर दृढ़ होती है। उनका समस्त काव्य रहस्यवाद के अंतर्गत आता है। उनका काव्य असीम प्रियतम के प्रति आत्मनिवेदन है। प्रकृति की सुंदरता उसकी छाया मात्र है। महादेवी का विश्वास है कि सुख में व्यक्ति की भाव नए संकीर्ण और दुख में व्यापक हो जाते हैं। इसी व्यापक भावना से करुणा का जन्म होता है। महादेवी छायावाद की प्रतिनिधि कवयित्री है। अतः उनकी काव्य कला में छायावादी काव्य शैली के प्रमुख गुणों लाक्षणिक मूर्तिमत्ता, स्थूल के स्थान पर सूक्ष्म उपमानों का प्रयोग, चित्रमयता, भाषा की कोमलता, कल्पनातिशयता और संगीतात्मकता आदि का होना स्वाभाविक ही है।
महादेवी प्रधानतः गीति कवयित्री है। महादेवी ने अपने काव्य में करुणा की भी व्याख्या की है। इनके कवि प्रतिभा के निर्माण में मुख्य रूप से उनके माता पिता के संस्कार, बचपन के सुख की अधिकता की प्रतिक्रिया, बौद्ध दर्शन का प्रभाव आदि का हाथ रहा है। महादेवी निराकार ब्रह्मा की उपासिका है। उनके दुख के आंसुओं में एक प्रकार का आध्यात्मिक संतोष है, आतुरता है और उसको जानने की इच्छा है तथा विरह की मार्मिक पीड़ा है। उनकी रहस्यवादी विचारों पर वेदांत के अद्वैत का प्रभाव रहा है। कला पक्ष की दृष्टि से उनका समस्त काव्य गीति काव्य की विशेषताओं से युक्त है। उनके काव्य की भाषाओं में मधुरता, कोमलता, प्रवाहात्मकता, लयात्मकता तथा चित्रात्मकता दर्शित होती है। उन्हें उन्होंने शब्दों की तूलिका में अत्यंत सुंदर साकार किए हैं। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया हो। आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।